आज क्या हमारी ये स्टोरी है व्राइटर, एक प्रीस्ट और एक लॉन्ट रिगल की व्राइटर जो असाइलम में था, वो हमेशा अडल स्टोरीज लिखता था उसकी स्टोरीज की वज़े से बहुत सारी चीज़े कॉंप्लिकेट होती है ये हम इस मुवी में जानेंगे हेलो फ्रेंट्स, आज मैं आपको क्विल्ज, ये 2000 की एक हॉलिवड मुवी एक्स्प्लिन करने वालो अगर आपको वीडियो चलगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीज़ेगा अब बिना किसी दरीके, एक्स्प्लिशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है, और हमारी में करेक्टर, जिसका नाम में मैडलीन, ये हमसे इंट्रोट्यूस होती है एक असाइलम में लॉंट्रिकल का काम करती है यही पर एक व्राइटर को बन कर दिया गया है, इसका नाम है मार्की मार्की को कुछ भी लिखना अलाउड नहीं है, पर वो मैडलीन की जर्य अपनी राइटिंग वर्ल में भेशता रहता है सबसे चुपते चुपाते, मार्की की व्राइटिंग मैडलीन जाकर बहर देखर आती है वहाँ पर एक होस राइडर पब्लीशिंग कमपनी से उसका हमेशा वेट करता है यह उसे फ्लेट कर रहा था, उसने उसका नाम भी पूछा जब मार्की की बुक पब्लीश हुए, तो सब लोग उसे बहुत बाइक कर रहे थे इस मुवी का टाइम 80's का है, तो इस वज़े से इस तरीके की अडल्ट बुक्स पढ़ना ही अलाउड नहीं था जब मार्की की बुक की बारे में किंग को पता चला, तो वो बहुत ही ज़ादा गुसा हो जाता है उसने सारी कॉपी जलाने के लिए कहा, वो गुसे में मार्की को मार देने को ओर्डर देता है पर उसके सलागार ने कहा कि अगर हम उसे इस तरीके से मार डालेंगे तो हिस्ट्री में वो लीजन की तरह जाना जाएगा हम उसे मार नहीं सकते है तो इसी वज़े से मारकी की जान बज गई इस पर कुछ ना कुछ तो सोलुशन निकालना था तो किंग ने डिसाइड किया कि उस असायलम में उस डॉक्टर को भेजेगा ये डॉक्टर मारकी को ठीट करेगा डॉक्टर का नाम था रॉयर पर हम इन्हें डॉक्टर ही बुलाएंगे डॉक्टर बहुत इक क्रूल है हमेशा अपने पेशन को ट्रीट करने के लिए उन्हें टॉर्चर करता रहता है अब यही चीज मारकी के साथ भी होगी नेकसिन में मैडलीन को प्रीस लिखना पढ़ना सिखा रहा था एक्चुल में मैडलीन प्रीस को बहुत ही लाइक करती है पर प्रीस इस पर जादा ध्यान नहीं देता मारकी जो भी स्टोरीज लिखता था यह मैडलीन अपने फ्रेंड्स को सुनाती थी नेकसिन में हम देखते है मैडलीन मारकी के कपड़े लेने के लिए गए पर मारकी उसे अंदर आने के लिए कहता है मारकी के बुकसे जो भी सेल हुआ था इसके थोड़े पैसे उसने मैडलीन को दे दिये मैडलीन गयती है तुम्हारे पब्लिशर को तुमसे और भी बुकस चाहिए मारकी ने का कि मैंने और एक स्टोरी लिखी हुई है पर अगर तुम्हें चाहिए तुम्हें प्राइस पेक करनी पड़ेगी मैडली समझती नहीं तो कहता है कि हर एक पेज के लिए तुम्हें मुझे किस देना पड़ेगा इसी तरीके से एक-एक पेज मैडली उससे ले रही थी तब ही वहाँ प्रीस्ट आ गया प्रीस्ट उसे जाने के लिए कहता है प्रीस्ट उसे समझाता है कि मारकी से मिलने के अलावा तुम मेरे पास confession के लिए आ सकती हो यह उसके लिए सही नहीं प्रीस्ट ने फिर मारकी को भी समझाया कि वर्ल्ड में बहुत सारी चीज़े है अच्छी चीज़े है जिसके बारे में तुम लिग सकते हो मारकी को इस बात समझ भी नहीं आती वो कहता है इस जो चीज हम सब को जिंदा रखती है ज़नरेशन से चलती आ रही है उन्ही चीज़ों के बारे में मिलिखता हो इसमें कुच भी गलत नहीं इसके बाद हम देखते हैं कि मारकी को ट्रीट करने के लिए असाइलम में डॉक्टर पहुच चुका था डॉक्टर आकर प्रीस से मिलता है कहता है मैं यहां सिर्फ as a formality हो कोई भी problem आई तुम्हें इसे solve करूंगा डॉक्टर को मारकी की हिस्ट्री के बारे में पता था वो जब यंग था तो उसने murder किया था वो पागलो जैसे बाते करता है तो इसी वज़े से उसे asylum में डाल दिया गया है प्रीस्ट को question आता है कि इस डॉक्टर को यहां भेजा क्यों गया डॉक्टर ने प्रीस्ट से का तुम्हारे मारकी की स्टोरी kingdom में बहुत ही famous हो गई थी king ने खुद उसे इलाज करने के लिए भेजा हुआ है डॉक्टर ने प्रीस्ट को दिखाया कि किस तरीके से वो मारकी को torture करेगा वो इतना torture होगा कि सिर्फ writing के thought से विए डरने लग जाएगा प्रीस्ट को यह सब बहुत ही गलत लगता है उसने कहा कि मैं खुद मारकी से बात करूँगा वो मान जाएगा अब इसके बात कुछ भी नहीं लिखेगा प्रीस्ट समझता था कि मारकी के मन में जो भी है अगर इसके बारे में लिखेगा तो शायद cure हो सकता है पर इस पर अब कोई भी option नहीं है वो जाकर मारकी से बात करता है उसे फिर से समझाने की कोशिश करता है मारकी इस बार भी माना नहीं प्रीस्ट नहीं चाहता था कि मारकी टॉर्चर हो इसलिए उसने डॉक्टर से जूट कह दिया कि मारकी अब कुछ भी नहीं लिखेगा मारकी ने भी इस पर बहुत सोचा इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि डॉक्टर एक और्फन लड़की को लेने के लिए आया अब वो उसके साथ शादी करने वाला था इस लड़की का नाम था सीमोन चर्ज की नन ने सीमोन का बच्पन से खहाल रखा था उससे कहती है कि अब तुम्हारी शादी होगी तुम्हें यहां नहीं रहना पड़ेगा वरना तुम्हें भी नन बनना पड़ता तुम बहुत ही लगी हो जो डॉक्टर के साथ जा रही हो सिमोन सिर्फ एक टीनेजर है और डॉक्टर का एज बहुत ही जादा है पर फिर भी उसे करना पड़ता है उसे लगा कि वो सिर्फ एक केज से दूसरे केज में जा रही है सिमून को बुक्स पढ़ने का बहुत शोक था उसे वर्ल्ड का जो भी नौलेज आये था ये सिर्फ बुक्स पढ़कर रात में डॉक्टर उसके पास आता है उसके साथ जबरदस्ती इंटिमेट हो गया इन दोनों के बारे में सारे लोग डिसकस करते है इस सिमून कितनी छोटी है और डॉक्टर कितना बड़ा एक दिन इनके असालम के ठेटर में एक प्ले होने वाला था और इसको मार की नहीं लिखा उसने सारी चीज़े डारेक्ट किये और ये बहुत ही वलगर प्ले था डॉक्टर सिमून को लेकर एक प्ले देखने के लिए आया पर ये वलगर था इसलिए सिमून को उसने जाने के लिए कहा सारे लोग एक प्ले देख रहे थे इसमें काफी अडल चीजे थी तो इस वज़े से एक पेशन्ट एक्साइट हो गया वो डारेक्ली मैडलीन को जबरदस्ती करने लगता है प्ले की वज़े से किसी को भी आवाज नहीं आ रही थी पर मैडलीन ने एक आयन ली उसके सर पर मारी जब सब को इसके बारे में पता चला तो डॉक्टर ने कहा यह सब मार्की के प्ले की वज़े से हुआ है अगर उसने इस तरीके का प्ले नहीं किया होता तो इस सब नहीं होता मार्की के खिलाफ इन्हें एक्शन लेनी पड़ेगी प्रेश चाहता तो नहीं था पर जाकर उसने मार्की का pain pages ले ली है इन फेज़र के bands को quills कहा जाता था तो इसी वज़े से इस movie का नाम है quills मार्की प्रीष से कहता है कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो Madeline मेरी सब कुछ बात सुनती है अगर तुम चाओ तो तुम्हारे पास मैं उसे भेज सकता हो प्रीष कोई बात बहुत disgusting लगी इसके बात next scene में मार्की से मिलने के लिए उसकी wife आई हुई थी उससे समझाने की कोशिश करती है तुम ऐसी जीज़े लिखा मत करो मार्की कोई बात समझ में नहीं आती नहीं करता उसकी life एक living hell हो चुकी है मार्की बहुत ही selfish था वो अपने wife की भी care नहीं करता मार्की की wife directly doctor की पास है उसे कहती है मार्की का सही से इलाज कर दीजिए उसे इतनी तकलिव दीजिए कि फिर से कुछ भी कर ना पाए डॉक्टर कहता है हमारे asylum के बास इतने पैसे नहीं कि हम उसका सही से इलाज कर पाए मार्की की wife कहती है कि मेरे पास भी ज्यादा कुछ पैसे नहीं डॉक्टर कहता है मार्की की wife को भी प्लान अच्छा लगा उसे regret इस बात की थी एक बार उसने भी मार्की से प्यार किया था मार्की कुछ भी लिख नहीं पा रहा तो इस वज़े से बहुत दिस्टब हो चुका था उसके बास जब खाना आया तो चिकन का बोन यूज करकर wine को as a ink समझ कर वो अपने sheets पर पूरी book लिख डालता है यही shit उसने Madeline को दी है और Madeline जाकर इसे paper में लिख देती है जब वो इसे लिख रही थी तो उसकी mother भी इसमें interested होके उसकी mother blind है तो उसे यही चीज़े बहुत ही internet कर दिया है उसकी mother यह सब चीज़े सुनकर बहुत हसी है जब फिर से मार्की की book publish हु इसे सारी जीज़े अब निकाल कर लाता है मार्की कुछ लिख सके है ऐसा उसके पास अब कुछ भी नहीं इसे के parallel में हम डॉक्टर की वाइफ सीमोन को मार्केट में आया हुआ देख सकते हैं वहाँ पर जाकर वो मार्की की book buy कर कर लाती है वो इसमें बहुत ज्यादा इंट इस नहीं बेगं मार्की के कपड़े भी लेकर आता है यह सब करते हुए उसे दकलिफ हो रही थी मेडलीन मार्की को सपोर्ण कर दिये तो इस वजे से उस्से पनीश्मेंट दी जा रही थी सब लोगों के सामने उसे कोडे मारे जा रहे थे प्रीस ने देखा और जाकर मैडलीन को बचा लिया कहा कि अगर किसे को पनीश करना है तो मुझे कीजिए डॉक्टर प्रीस को छोड़ देता है प्रीस ने फिर मैडलीन से बात की उसने पूचा तुम्हें इन सब स्टोरीस में क्यों इंट्रेस्ट है मैने तुम्हें रीड करना सिखाया तुम्हें अच्छे नॉल्स रीड करने चाहिए थे मैडलीन कहती है कि मैं दीन बर बहुत काम करती हूँ और फिर मुझे ज़्यादा कुछ भी इंट्रेस्ट नहीं होता मार्की की स्टोरीस सबसे इंट्रेस्टिंग होती है और यही पढ़ना उसे अच्छा लगता है डॉक्टर के साथ काम करने वाला एक असिस्टन था यह यंग है और सिमोन को पसन आता है वो उसे बुशती है क्या तुम बुक्स पढ़ते हो उसने फिर मार्की की बुक उसे दिखाए असिस्टन यह देखकर बहुत ही सप्राइस था यह उसे कहता है सिर्फ पढ़ने से कुछ भी नहीं होता तुमारे एज में यह प्रैक्टिकल करना चाहिए सिमोन ने कहा मुझे टीचर की जरूरत है इसके बाद इन दोनों का अफेर स्टार्ट हो गया था नेकसिन में हम देखते है प्रीस्ट ने अब डिसाइड किया है कि मैडलीन को कही दूर भेज देगा मैडलीन यहाँ से दूर जाना नहीं चाहती थी वो रात में प्रीस्ट के पास आई कहती है कि मैं किसी से प्यार करती हूँ और मैं उससे दूर नहीं जाना चाहती है प्रीस्ट कहता है तुम मार किसे प्यार करती हो मैडलीन ने कहा तुम मेरी मदर से भी अंदे हो मैं तुम से प्यार करती हूँ ये कहिकर उसने उसे किस कर लिया पर प्रिस्ट उसे दूर करता है प्रिस्ट कहता है कि मैं भी तुमसे पैर करता हूँ पर उस तरीके से नहीं ये सब चीज़े करना उसे अलावड नहीं था मैडलीन इस बात से बहुत हर्ट हो गए इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि सीमोन और डॉक्टर का असिस्टन ये दोनों इक दूसरे की प्यार में थे डॉक्टर को चेड़ाने वाला एक लेटर लिख कर ये दोनों यहाँ से भाग जाते है जब डॉक्टर को लेटर मिला तो बहुत जादा गुसा हो गया सीमोन के रूम में जाकर वो सारी चीज़े चेक करता है और इसमें उसे मारकी का नॉवल मिला अब सारा गुसा हो मारकी को टॉर्चर करकर निकाल रहा था ओवर दर टाइम टॉर्चर की वज़े से मारकी तूट चुका था मैडलीन उसे मिलने के लिए आई उसे स्टोरिस के बारे में पूछा पर मारकी कहता है कि मैं हार चुका हूँ अब कुछ भी नहीं कर सकता मैडलीन कहती है तुम कभी भी हारने वालों में इसे नहीं हो तुम्हें कर सकते हो अभी क्या भी मुझे स्टोरी सुनाओ और मैं लिक डालूंगी मारकी को भी एक आईडा है रात में उस्टोरी अपने नेबर की रूम में सुनाता है ये पेशन दूसरे पेशन को सुनाता है इसी तरीके से ट्रैवल करते करते हैं ये फाइनली स्टोरी मैडलीन के पास पोछती है और मैडलीन ये सब लिक रही थी ये स्टोरी बताते हुए मारकी कुछ कहता पर जब तक मैडलीन के पास पोछती तब तक सेंटेंस बदल जाता था पर फिर भी ये स्टोरी कम्पलिट हो रही थी स्टोरी के एक सिनारियों में आग लगने का जिक्र हुआ ये सारे लोग बागली है तो आग के बारे में जब बताया गया तो एक पेशन अपनी कैंडल लेकर उसी की बेड़ को आग लगा देता है वो हेल्प के लिए जिलाने लग गया तभी सब गार्ड वहाँ पर पहुचे सब लोग को फ्री कर दिया गया था स्टोरी सुनकर सब लोग बहुत एकसाइट हो गए थे प्रिवेसली जिस पेशन ने मेडलीन का रेप करने की कोशिश की थी वो फिर से उसके पास आ गया उसे जबरदस्ती करने लगता है प्रीस सारी सिचुएशन कंट्रोल करने के लिए वहाँ पहुचा मेडलीन की चीखी उसे सुनाय दे रही थी जब तक वो वहाँ पहुचा तब तक उस पेशन ने मेडलीन को मार डाला था वो इस हालत में उसे देखकर बहुत रोता है जब सारी चीज़े कंट्रोल में आई तो डॉक्टर ने प्रीस से बात की कहा कि यह सब मार की की स्टोरीस की वज़े से हुआ है तुमने उसे सही से कंट्रोल नहीं किया तुम भी इसके लिए जिमेदार हो प्रीस फिर गुसे में मार की के पास पहुचा कहता है यह सब तुमारी वज़े से हुआ है अगर तुम वो स्टोरी नहीं सुनाते तो मैडलीन अब भी जिन्दा होती मार की कहता है मैंने सिफ स्टोरी सुनाई थी इससे वो इंफ्लूंस हुआ इसमें मेरी कोई भी गलती नहीं वो दिखा रहा था कि उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता प्रीस्ट को मालूम है कि मैडलीन से वो प्यार करता था वो कहता है कि मैडलीन तुमारे पास इतनी बार आए पर कभी भी तुमने उसे जबर्दस्ती नहीं की तुम भी उसे बहुत प्यार करते थे यह सुनकर मारकी बहुत रोया जो भी हुआ है इससे उसे भी बहुत फरक पड़ा था प्रीस्ट इस बात को जाने नहीं दे सकता तो गुसे में मारकी की टंग काट देता है यह बात आकर उसने डॉक्टर से कही तो डॉक्टर है सुनकर इंप्रेश था उसे बुछता है क्या तुम आज राज सही से सो पाऊगे प्रिस्ट ने कहा कि मैं कभी भी नहीं सो पाऊंगा परे करना जरूरी था रात में प्रिस्ट ने अपने आप कोई पनिश्ट किया उसे सपना आता है कि मैडलीन अभी भी जिन्दा है उसके साथ वो इंटिमेट हो रहा है इस सपने की वज़े से वो बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गया था रात में फिर से प्रिस्ट को बुलाया गया मारखी ने अपने वेस्ट से पूरे वाल्स पर स्टोरी लिख दी थी वो बहुत ही पैन में था और अब मर रहा था प्रिस्ट के लैप में ही उसकी डेफ हो जाती है प्रिस्ट को बहुत बुरा लगा प्रिस्ट बहुत रोया प्रिस्ट उसे कहता है तुम्हारी डेथ ऐसे ही वेस नहीं जाएगी अब इसके बाद स्टोरी में थोड़ा टाइम गुजर चुका है अब हम देखते हैं इस हॉस्पिटल में और एक नया प्रिस्ट आया हुआ है मारकी की जो भी स्टोरीस थी ये सारी डॉक्टर अब पुप्लिश कर रहा था मारकी की स्टोरीस की वज़े से इस हॉस्पिटल को बहुत नुकसान हुआ है इसके रिपेरिंग के लिए जो भी पैसे लगेंगे ये मारकी के बुक सेल करकर ही हो ले लेगा ये scene हमें world का बहुती twisted point of view दिखाता है इसके बार doctor new priest को सब जगा दिखा रहा था इसमें हम देखते हैं कि हमारा old priest अब पागल बन चुका था जो भी उसके साथ हुआ तो इस वजे से अपना control उसने खो दिया जिस तरीके से मार के story लिखता था उसी तरीके से वो भी story लिखने लग गया वो कुछ लिख ना पाए तो doctor ने उसके भी pen और paper ले लिये थे वो doctors request करता है पर doctor उसे इन और करके चला गया अब Madeline के गुजर जाने के बाद laundry का काम उसकी मदर करती है प्रिस्ट की laundry लेने के लिए जब वो आई तो उसे pen और paper दे देती है उसने उसे कहा कि Madeline भी यहीं चाहती इस story continue रहे प्रिस्ट फिर मार की की तरह stories लेखना start कर देता है और यही पर यह movie end हो जाती है यह आज के हमारी story क्या सही क्या कलब इन सब चीजों को बहुत दी twisted way में present करती है हम इसके अलग-अलग मीनिंग निकाल सकते है तो आज का वीडियो हम यही गतम करते है अगर आपको explanation अच्छा रगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon नहीं मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूई के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया